नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने officeguru चैनल में। दोस्तों आज हम MS Word में सीखने वाले कि ग्राफ या चार्ट कैसे बनाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक छोटी समरी बनाई मैंने ऑफिस की। यहाँ पे जो हमारे सेल्स ऑफिसर है पांच, उनको टारगेट इस मंथ में क्या था और उन्हें अभी तक कितना अचीव किया है, और टोटल टारगेट और टोटल अचीवमेंट। तो हम यहाँ पे ब्रांच का परफॉर्मेंस भी, अ, Pie chart में शो करेंगे और एम्प्लॉय वाइज भी परफॉर्मेंस यहाँ पे शो करेंगे। तो दोस्तों ये हम MS Word में किस तरीके से करते हैं ये आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं सिंपली यहाँ से ये चार्ट सब डिलीट करने वाला हूँ दोस्तों। अब हम प्रिपेयर करेंगे Pie chart और column chart, वो भी MS Word में। ठीक है दोस्तों, दोस्तों शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद दोस्तों। देखिए आपको जाना है यहाँ पे इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे इलस्ट्रेशन का एक ग्रुप है, इसमें है चार्ट के ऑप्शंस। तो आप एक सिंपल सा चार्ट यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, column chart. जैसे आपने column chart को सिलेक्ट किया दोस्तों, तो column chart क्या करता है, एक डिफॉल्ट डेटा बना के उसके ऊपर वो चार्ट आपको डिस्प्ले करके देगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको आपका डेटा इस एक्सेल शीट में अपडेट करना है। तो हम किस तरीके से करेंगे, देखिए दोस्तों, ये ऑटोमेटिक क्रिएट होती है दोस्तों एक्सेल शीट। ठीक है, अब देखिए जो मेरे पास ये डेटा है दोस्तों, इसे आप कंट्रोल सी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं इजीली। देखिए ये डेटा हम सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे कंट्रोल we करेंगे। कंट्रोल we करने से क्या होता है दोस्तों, आपका डेटा यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए जैसे ही डेटा यहाँ पे पेस्ट हुआ तो चार्ट भी यहाँ पे देखिए चेंजेस हो गए। यहाँ पे आपके एम्प्लॉय के नाम अंश, विवेक, जय, सनिल और संकेत का नाम आ गया। बस देखिए यहाँ पे सीरीज थ्री, देखिए इसका भी छोटा छोटा यहाँ पे आपको बार दिखाई दे रहा है, वो क्या है दोस्तों, ये वाला एरिया है। ठीक है, इसे हम डिलीट करेंगे तो डिलीट करने के बाद तो आपका यहाँ छोटा सा वो बार था वो तो चला गया, लेकिन यहाँ पे लेजेंड में उसका नाम गया। तो इसे कैसे चेंज करेंगे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सिंपल सा ये वाला जो एरिया है दोस्तों, ये एरिया चार्ट के लिए सिलेक्ट हुआ है। हम इसे ड्रैग करेंगे नीचे अंदर की तरफ, तो देखिए सिंपल सा बन गया आपका चार्ट। अब चाहे तो यहाँ से कुछ चेंजेस भी करेंगे दोस्तों, 75 करेंगे तो देखिए यहाँ पे चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ पे आप चाहे तो 90 करेंगे तो देखिए मतलब आपको डेटा यहाँ से कॉपी पेस्ट करके सिंपली इस एक्सेल में पेस्ट करना है, ठीक है। और इसे क्लोज कर दीजिए, ये क्लोज हो गया। अब दोस्तों इस चार्ट को हम थोड़ा सा फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। देखिए चार्ट के टूल्स ओपन हो गए, यहाँ पे डिज़ाइन में जाइए और आपको जो अच्छा लगे वो डिज़ाइन आप चार्ट का स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं। इस बार के ऊपर अगर आपको लेबल्स चाहिए तो right click add data labels कर सकते हैं, right click add data labels भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये column chart इजीली बना सकते हैं और चार्ट का टाइटल भी चेंज कर सकते हैं। दोस्तों देखिए मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ सेल्स, सेल्स परफॉर्मेंस, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद हम क्रिएट करेंगे Pie chart. Pie chart के लिए मैं क्या करूँगा, देखिए दोस्तों आपको सिंपली जाना है इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद चार्ट, चार्ट का ऑप्शन को क्लिक कीजिए और यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए Pie chart, ठीक है। ओके बटन पे क्लिक करना है तो एक, एक डिफ़ॉल्ट Pie chart आपका यहाँ पे क्रिएट हुआ है दोस्तों। बस आपको ये इस एक्सेल शीट में थोड़ा सा एडिटिंग करना है। मैं क्या एडिटिंग करने वाला हूँ देखिए दोस्तों, ये एक्सेल को मैं थोड़ा सा बड़ा और यहाँ पे लिखने वाला हूँ दोस्तों मैं नेम, तो हमारी ब्रांच का नाम है मुंबई, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे टारगेट। टारगेट देखिए टोटल टारगेट यहाँ पे दोस्तों 500। चलिए मैं यहाँ पे 500 अपडेट कर देता हूँ। यहाँ पे लिखेंगे achieved, A C H I E V E D, achieved कितना किया है 325 बस। और ये निकाल दीजिए यहाँ से, तो देखिए ऑटोमेटिक Pie chart भी अपडेट हो गया। और ये जो सिलेक्शन इसे कम कर दीजिए, यहाँ तक करने के बाद देखिए अभी प्रॉपर बन गया Pie chart. बस इसे क्लोज कर दीजिए। इस चार्ट को आप फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। देखिए मैं इस तरीके से फॉर्मेटिंग करता हूँ। ये लीजिए, ये लीजिए फॉर्मेटिंग, और राइट क्लिक करना है और ऐड डेटा लेबल्स। देखिए दोस्तों इस तरीके से आप इजीली Pie chart और column chart बना सकते हैं। तो आज का ये सेशन था दोस्तों कि MS Word में अगर आपके पास कोई समरी है, कोई डेटा है, उसके ऊपर से आप Pie chart या column chart कैसे क्रिएट करते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये सेशन पसंद आया होगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद दोस्तों।